अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं Rasheed Baloch. इस वक्त आप Duroon tv देख रहे हैं। आज हुकूमत की तरजीहात से मुताल्लिक़ बात करते हैं कि हुकूमत की तरजीहात क्या हैं Balochistan के हवाले से, माशी हवाले से, सिक्योरिटी के हवाले से और बाकी मामलात के हवाले से। तो आगे बढ़ने से कबल आपने हमें सब्सक्राइब करना है, अपना फीडबैक देना है और घंटी का बटन दबाना है। देखिए जी, मौजूदा हुकूमत जो है वजूद में आने के बाद उसके वज़ीर आला के कुछ स्टेटमेंट अगर आप पिछले एक दो महीनों का उठा के देखें media में जहाँ पे उन्होंने बात की है या निजी महफिलों में जो बात होती है या किसी वफ्द से भी उन्होंने बात की है, तो उसका अगर आप थोड़ा सा एनालाइज करें, उसको तजज़िया करें, थोड़ा अगर देख लें, मौजूदा वज़ीर आला जो है उनके ख़याल में Balochistan में एक किस्म की कुछ चीज़ें जो ऑलरेडी इससे पहले चल रही थी उनको रोका जाना चाहिए। मिसाल के तौर पर pak iran border से दिन में सैकड़ों के हिसाब से लोग जो है आर पार अशिया खुर्दनोश हो, पेट्रोल हो, डीज़ल हो, बाकी चीज़ें हों, इस कारोबार में मुंसलिक है। और इसमें हमने कई बार इससे पहले भी हुकूमतों में हमने वीलॉग किए हैं। और आधा Balochistan ज़ाहिर है कि ईरान के बॉर्डर से जो है वो जुड़ा हुआ है, उसका कारोबार जुड़ा हुआ है। तो इसको मौजूदा जो वज़ीर आला साहब हैं वो या मौजूदा हुकूमत वो ये समझती है कि जी ये स्मगलिंग है और इसको हम और गैर कानूनी स्मगलिंग है और इसको जो है रोका जाना चाहिए। तो मेरा ख़याल है कि वज़ीर आला के बार बार के जो स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, जो उसका मौक़िफ़ सामने आ रहा है, <coughs> सॉरी, उस पर वज़ीर आला साहब किसी न किसी हद तक इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे। ज़ाहिर है कि उसमें फिर सिक्योरिटी के लिए एफ सी और दूसरे जो फोर्सेस हैं उनकी भी ज़ाहिर है कि ज़रूरत पड़ेगी। तो इन इलाकों में जहाँ पे या पंजगुर, आपका तफ्तान, केच, ये तीन ऐसे अजला हैं जो जिनके बॉर्डर जुड़े हुए हैं ईरान के साथ, और यहाँ से दिन में तकरीबन करोड़ों रुपया की, बल्कि अरबों रुपया आप कह सकते हैं कि यहाँ पे मुख्तलिफ़ अशिया की आर पार कारोबार होती है। आप इसको एक हवाले से स्मगलिंग भी कह सकते हैं और मकामी लोग उसको स्मगलिंग नहीं कहते। आ, उसकी वजह ये वो कहते हैं कि बॉर्डर एरिया दुनिया भर में, जैसे मैक्सिको और अमेरिका है, अगर वहाँ पे अगर आप जाएंगे तो वहाँ भी आपको बहुत सारे इस तरह एक्टिविटीज़, कारोबारी एक्टिविटीज़ नज़र आते हैं।
अथॉरिटीज़ को पता भी होता है कि जी अमेरिका में क्या आ रहा है और अमेरिका से मैक्सिको क्या चीज़ जा रही है। और ज़्यादातर ज़ाहिर है कि अमेरिका से मैक्सिको जो सामान ले जाई जाती हैं, उसमें गाड़ियाँ शामिल हैं, इलेक्ट्रॉनिक के सामान हैं, खाने पीने के अशिया हैं, बहुत सारे सामान हैं। ये मैं मैक्सिको और अमेरिका का इसलिए मैं मिसाल दे रहा हूँ क्योंकि अमेरिका इस वक्त सुपर पावर है, दुनिया में वो राज कर रहा है। बाकी ममालिक में बहुत सारे ममालिक में ऐसा है, इस तरह के जो बॉर्डर एरियाज़ के लोग होते हैं ना, वो उनके लिए कुछ आसानियाँ पैदा की जाती हैं। और ये जो मकामी लोग हैं उनको आसानी से पहले ये होती रही है कि ईरान से अपने मर्ज़ी से किसी ने तेल उठाया, डीज़ल, किसी ने पेट्रोल उठा लिया, बिस्किट, खाने पीने की अशिया, कंबल, एलपीजी वगैरह जो इंसानी ज़रूरियात के अशिया होते हैं, उनका जो है जहाँ ज़रूरत होती है उस तरफ अगर चावल ज़रूरत होती है लोग ले जाते हैं, उधर से इस तरफ जो ज़रूरत होती है वो ले आते हैं। ये एक काफ़ी पुराना, जब से हम हम मैं तो छोटा था, बच्चा था, चूँकि हमारा इलाका भी बॉर्डर एरिया से जुड़ा हुआ है, तो ये चीज़ें हम देखते देखते थे। शायद हमारा बचपन जो गुज़रा है ईरानी अशिया जो बिस्किट वगैरह हैं वो खाते हुए शायद हम बड़े हुए हैं। चूँकि पाकिस्तान के अगर एक फैक्ट्री से, लाहौर से अगर कोई चीज़ आप उठाएं, मैं एक एग्ज़ाम्पल दे रहा हूँ, बिस्किट उठा लें, आप तुरबत तक ले जाएंगे आपको पाँच से छः दिन लगेंगे। अगर आप iran border उस तरफ से आपको आधे घंटे दो घंटे के अंदर जो ईरान का बिस्किट जो है तुरबत के किसी भी दुकान में आपको मिल सकता है। कहने का मकसद ये है कि जो मकामी लोग हैं वो ऐसे स्मगलिंग नहीं समझते, वो कहते हैं कि जी ये हमारा ज़राए आमदन है। और ये मुख्तलिफ़ औक़ात में, मुख्तलिफ़ हुकूमतों में कभी उसमें सख्ती आई है, कभी नरमी आई है, लेकिन होता रहा है। इस दफ़ा जो मुझे लग रहा है सरफराज़ बुगटी साहब की हुकूमत में ये पूरी तरीके से iran border को बंद करने की जो है एक कोशिश होगी। और इस पे एक तो आम सी कोशिश है ना, संजीदगी से ये कोशिश होगी। और उसके बाद जो लोग इस कारोबार से जुड़े हुए हैं बॉर्डर के इलाके से, उनका क्या होगा, उनके लिए अल्टरनेट हुकूमत ने क्या बनाया है, क्या बनाना चाहती है, ये अभी तक पता नहीं है। लेकिन ये ज़रूर है कि इस बॉर्डर एरियाज़ में बंद करेंगे बॉर्डर को। अगर आप हुकूमती थोड़ा सा मौक़िफ़ लें ना, जनरली अगर आप किसी से बात करें ना, हुकूमत का कोई भी नुमाइंदा है या कोई ज़िम्मेदार है, उससे आप बात करें तो उनका एक मौक़िफ़ होता है कि पहले तो वो इस बात को मानने को तैयार नहीं होते कि जी स्मगलिंग नहीं है, वो कहते हैं स्मगलिंग है, जिसको आप किसी तरीके से उनको लॉजिकली समझाने की कोशिश करें वो नहीं समझेंगे, वो अपनी बात करेंगे कि कानूनी तौर पर ये आ, मतलब गैर जायज़ नहीं है, बिल्कुल गैर कानूनी है। तो ये हम, ये हुकूमती जो नज़दीकी लोग हैं, जो हुकूमती मौक़िफ़ बताते हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। वो कहते हैं अगर थोड़ी बहुत अगर हमने सहूलत दे भी दी, हुकूमत ने थोड़ी बहुत सहूलत अगर देना भी चाहिए, तो वो ज़्यादा से ज़्यादा तुरबत या तफ्तान जो अजला जुड़े हुए हैं ना बॉर्डर के साथ, उन अजला से बाहर जो है फिर सामान नहीं जानी चाहिए, ये वो कहते हैं। किसी हद तक ठीक है जी, वो उस उस ज़िले तक आप लिमिटेड करेंगे एक कारोबार को, कोई कोई भी चीज़ हो। लेकिन बात यह है कि बलोच, मैंने जैसे कहा कि Balochistan का आधा आधा आबादी, Balochistan की मैं आधी आबादी आप समझ सकते हैं उसको, वो तुरबत से लेकर क्वेटा तक ये पूरा जो रूट है ना, यहाँ से कोई ना कोई बंदा किसी न किसी तरीके से इस बॉर्डर के कारोबार से वो मुंसलिक है, किसी न किसी तरीके से। एक दूसरी तरफ देखें, अगर एक पेट्रोल सस्ती आ जाती है ईरान से, आप यहाँ पे क्वेटा तक पहुँचती है और वो इस्तेमाल होती है, तो इससे वो जो आपका एनर्जी क्राइसिस है, बाकी चीज़ें आपके जो है वो क्राइसिस आप चल रहा है आपका, किसी हद तक तो वो कवर हो रहा है ना, कंट्रोल हो रहा है। अगर मैं जाके पाकिस्तानी पेट्रोल ख़रीदूँ, तीन सौ साढ़े तीन सौ का मुझे लीटर पड़ता है, और ईरानी पेट्रोल जो है मुझे डेढ़ सौ तक पड़ सकती है। तो एक हिसाब से आप देखें प्राइस में आधा आधा जो है उसमें फ़र्क होता है। अभी मसला क्या इधर बना हुआ है? मसला ये बना हुआ है, चूँकि बहुत बड़ा एक आर पार का बिज़नेस है, अरबों रुपया का है, तो इसमें जो माफियाज़ हैं ना, उन्होंने अपने पंजे गाड़ दिए हैं। माफियाज़ ने कोई भी, बहुत कम ऐसे लोग होंगे जो इस कारोबार से मुंसलिक नहीं होंगे। वो गरीबों को आप रहने दें, जिसके पास एक डॉटसन गाड़ी है दो हज़ार हार्स पावर, तीन हज़ार हार्स पावर का, जो आठ दस हज़ार लीटर जो है वो हफ्ते में एक बार जो है ईरान से ला सकता है, उसके लिए तो काफ़ी सारे मसाइल भी हैं, उसके लिए काफ़ी सारे मुश्किलात भी हैं, उसको भत्ता भी देना पड़ता है, उसको अपने इनकम से शेयर भी देना पड़ेगा जो हुक्काम है उनको। लेकिन जो माफियाज़ हैं, उन माफियाज़ को पकड़ने के लिए या उनको कंट्रोल करने के लिए कोई तरीक़ाकार मौजूद नहीं है। गुज़िश्ता कई हुकूमतें गुज़री हैं, आप जो भी डीसीज़ वहाँ पे रहे हैं इन अजला में, पंजगूर में या तुरबत में, केच में, आप ज़रा उनका बैल बैंक बैलेंस चेक करें, या इसी तरह कोई एफसी का कमांडेंट आ रहा है या एसी रहा है या कोई भी अहदेदार या इलाके का जो एमपीए रहा है, उसने इस पूरे मामले में आ, जो बिज़नेस होती है उससे जो है अपना फ़ायदा ना कमाया हो, वो मा, फिर माफियाज बनती है ना। इस तरह इन बॉर्डर में भी माफियाज बने हुए हैं। ये मैं दावे से कह सकता हूँ कि ये जो सूबाई हुकूमत इसके लिए सीरियस इकदाम भी करे, बंद भी कर ले, ये गरीबों के लिए होगा। वो जो ज़म्बियात गाड़ी उठा के आठ दस हज़ार लीटर महीने में, हफ्ते में एक बार आ, लाते हैं, ले जाते हैं, उनका जो गुज़र बसर है उस पर है। बाकी माफिया जो अरबपति बन चुके हैं और बन रहे हैं, आइंदा भी बनेंगे, उन पर कोई हाथ डालने वाला नहीं होगा। बल्कि गुज़िश्ता हुकूमतों में सीएम सेक्रेटरीट तक पेट्रोल और डीजल के पैसे आए हैं, किकबैक्स आए हैं, डीसीज खुद पहुंचा चुके हैं। बाद में ये हुआ कि एक दौर में एक टोकन सिस्टम स्टार्ट किया गया। टोकन सिस्टम में भी इस वक्त जो बाअसर लोग हैं, एक बंदे के पास, मतलब टोकन ये है कि आपको एक टोकन दी जाती है, आप जाके अपनी गाड़ी का जो से जाके बॉर्डर से फ्यूल फिल करके वापस मार्केट में ला सकते हैं। वो आपको एक टोकन लोकली इंतज़ामिया देती है। पहले एफसी दिया करती थी, बाद में डीसी के हवाले किया गया। तो ये अभी उस टोकन का ये है कि ज़ाहिर है कि अगर ये गाड़ी एक लाख का जो है उसमें मटेरियल यानी ईंधन लेके आ रहा होता है, उसका अगर फ़ायदा मज़ीद एक लाख रुपया है तो उस फ़ायदे का पचास हज़ार आपने उधर ज़िले ऑफिसर्स को देना पड़ेगा। ये बिल्कुल तय किया था। या ये बॉर्डर एरिया के किसी भी बंदे से आप पूछ लें, वो आपको बता देगा। आधा मुनाफे का आधा आपसे कोई भी बंदा वहाँ पे इंतज़ामिया का होगा, ख्वाह वो डीसी हो, एसी हो, एफसी का कोई ऑफिसर हो, कोई और इदारे का हो, वो अपना हिस्सा आपसे ले लेगा। दिन में 1200 से 1500 गाड़ियाँ आती जाती हैं और हर गाड़ी से ढाई से तीन लाख रुपया ली जाती है। एक लाख से कम तो होता ही नहीं है। आ, तो आप अंदाज़ा लगा लें दिन में कितने पैसे जो है वो जमा होते हैं किकबैक्स के मद में। वो एक ज़रा कि पहले मैंने कहा कि एक माफिया उसको हैंडल करते हैं। वो जो गरीब आम बंदा होगा उसको आप एक टोकन दोगे लोकल बंदे को, वो उसको कहेंगे कि जी महीने में आपने एक चक्कर लगानी है, एक बार लेके आना है, उसकी आमदनी होगी, लाख डेढ़ लाख रुपया होगी, उसमें मुनाफा एक लाख का है, पचास हज़ार माफियाज का आ जाएंगे और पचास हज़ार आपका है, वो महीना पचास हज़ार आप गुजारा करें। अगले महीने जब आपका फिर नंबर आएगा, आप जाके दोबारा लाएंगे। उसमें भी हर महीने उसका चक्कर नहीं लगता उस गरीब बंदे का, हर बंदा मतलब उसको ट्रिप नहीं मिलती उसको। लेकिन जो माफियाज हैं, जिन्होंने टोकन्स लिए हुए हैं, उनके अगर किसी के पास 200 गाड़ियां हैं, किसी के पास 300 गाड़ियां हैं, वो डेली एक ट्रिप लगा लेते हैं, डेली, मतलब रोज़ाना की बुनियाद पे। तो ये आप बंद भी करेंगे, एक तो ये ये जो माफियाज हैं, इसको ये तो हुकूमत नहीं कंट्रोल कर पाएगी, ये मैं दावे से कह सकता हूँ। मौजूदा हुकूमत हो, आने वाली हुकूमत हो, ये वो माफियाज को कोई पकड़ ही नहीं सकता, ना उसको रोक सकता है। माफियाज वही हैं जो सरकारी इदारों में हैं, कोई डीसी है, कोई एसी है, कोई इस महकमे का है, कोई उस महकमे का है, उसमें मिनिस्टर भी शामिल हैं, बहुत सारे माफियाज तो यही है ना, आम गरीब बंदा तो माफिया नहीं बन सकता। इनसे आप कैसे बंद करवाएंगे? लेकिन बंद होगा, गरीब का चूल्हा बंद होगा। और उसके लिए अल्टरनेट न फूड अल्टरनेट आपके पास है कि इन इलाकों में आप कैसे फूड सप्लाई करेंगे, ना फ्यूल का आपके पास बंदोबस्त है, ना उन लोगों का ज़राए आमदन जो रोका जाएगा उनके लिए कोई अल्टरनेट ज़राए आमदन का कोई बंदोबस्त नज़र आ रहा है ये। और दूसरी तरफ मुझे ऐसा लग रहा है कि आने वाले दिन, चंद दिनों में शायद एफसी की चेक पोस्टें और उनकी मज़ीद बढ़ जाएं और कार्रवाइयाँ भी एफसी की जानिब से या बाकी वो फोर्सेस की जानिब से वो बढ़ने के इम्कानात मौजूद हैं। वो हुकूमत के इकदाम से लग रहा है ना ऐसा कि गुज़िश्ता कई दिनों से देखें तफ्तान क्वेटा ट्रांसपोर्ट जो है वो बंद है, वो भी रीज़न सिक्योरिटी है। तो वज़ीर आला Balochistan साहब कहते हैं कि बल्कि अपनी इंटरव्यूज़ में कई बार उन्होंने कहा है कि जब से हमने एफसी को हटाया है उसके बाद जो है हालात ख़राब हो गए हैं। लेकिन मैं थोड़ा सा आर्गूमेंट अगर करना चाहे बंदा वज़ीर आला साहब से, जो लोग यानी जो लोग इंटरव्यूज़ लेते हैं ना, वो हैं पंजाब में बड़ा या इस्लामाबाद में, कराची में बड़े बड़े स्टूडियोज़ में बैठे हैं, ऐसे स्टूडियोज़ में उनको क्या पता है कि यहाँ मुश्किलात क्या हैं। वो इंटरव्यूज़ के लिए बुलाते हैं किसी भी ऑफिशियल को, तो इस दफ वो कुछ भी कहे उनके लिए जो है फिर क्रॉस क्वेश्चन होता ही नहीं है उनके पास, क्योंकि उनकी वो जो एंकर है उसके पास बेसिकली वो इंफॉर्मेशन नहीं होती, तो वो क्रॉस क्वेश्चन भी नहीं कर सकता। वज़ीर आला साहब ने कहा कि देखें जब से हमने एफसी को हटाया है तो वारदातें बढ़ गई हैं और ये जो मैंने अभी पूरा एक तमहीद बांधा बॉर्डर ट्रेड को जो स्मगलिंग ऑफिशियली कहा जाता है, उस पर जो बात की, सिर्फ गुजारिश है वज़ीर आला साहब से कि कई हज़ार घराने इस कारोबार से सदियों से जो है वो मुंसलिक है, सदियों से।
अल्टरनेट आपके पास कुछ नहीं है। बेरोज़गारी इस टाइम Balochistan में बेरोज़गारी अपना आखिरी हद छू रही है, आखिरी हद छू रही है। गुज़िश्ता दस सालों में जितने सरकारी महकमे आए हैं, महकमे में आसामियाँ आई हैं, हल्फिया कहे कोई भी बंदा, कोई जो ज़िम्मेदार है, वो हल्फ दिल में हाथ रख के हल्फिया कहे कि वो बग़ैर पैसे के वो किसी नौजवान को वो मेरिट पे कोई नौकरी दी गई है, पैसे लेके दिए गए। जब अवामी नुमाइंदा हरामखोरी में इस हद तक वो आगे निकल जाता है कि अपने इलाके का जिस बंदे से वो वोट लेता है उसी बंदे का कोई इलाके का कोई आसामी आती है, उसी अपने ही वोटर को अपना ही इलाके का आसामी बेच दे, तो फिर इसको बंद होना चाहिए ना, इन इस नाइंसाफ़ी को। वो ठीक है, उसको आप बंद कर सकते हैं, गरीब लोगों का नवाला आप छीन सकते हैं। क्या आप एक कमीशन बटा दें ईमानदारी से, अगर आप काम बतौर वज़ीर आला काम करना चाहिए, कमीशन बैठा लें आप, पहले पी डी एम ए से स्टार्ट लें, लाइव स्टॉक तक लें। आप लाइव स्टॉक की बात कर रहे हैं, लाइव स्टॉक तक लाएँ उसको। कितने कितने बड़े माफियाज हैं और क्या क्या कर रहे हैं, करोड़ों रुपये अरबों रुपये जिस तरह का करप्शन होता है, तो बैड गवर्नेंस तो है ही, ठीक है। तो जब एक पोस्ट बिकती है, एक आसामी बिकती है और बेरोज़गारी अपने उरूज पर है, तो उसके बाद एक ऑलरेडी एक चलता हुआ एक रोज़गार है, एक ज़राए आमदन है लोगों के पास, वो भी आप बंद करेंगे तो फिर लोगों को आप किस तरफ धकेल रहे हैं? आप क्या कहते हैं, इससे आप अमन अमान बरकरार रखेंगे? एंकर को पूछ लेना चाहिए था, इससे अमन अमान आप बरकरार रखेंगे? पेट ऐसा जालिम चीज़ है, वो किसी हद तक किसी बंदे को ले जा सकता है, आखिरी हद तक ले जा सकता है। ये याद रखें, या बंद करें आप, फिर हालात को कंट्रोल करके दिखाएं, मैं मान लूँगा आपको। दूसरी तरफ जहाँ तक एफ सी चेक पोस्टों का ताल्लुक़ है, तो जनाब दो हज़ार छः से या पाँच से लेकर दो हज़ार अठारह उन्नीस तक चेक पोस्टें एफ सी की रही हैं, हर जगह रही है। क्वेटा से कराची जितना सफ़र में आपको टाइम नहीं लगता था, उतना चेक पोस्टों में खड़े होके आपको तलाशी देने में लगती थी। क्या हालात ठीक हो गए? देखिए, कुछ वाक़यात को जवाज़ बनाकर इस तरह के जब फ़ैसले किए जाते हैं, उसका मकसद अमन अमान बरकरार, मुझे जो लगता है बरकरार रखना नहीं होता। एफ सी पहले भी मौजूद थे, आपने इसी क्वेटा शहर के अंदर, इसी क्वेटा शहर के अंदर एफ सी और पुलिस आपस में लड़ रहे थे, वो क्या कि ये अपनी चेक पोस्टें नहीं लगाना चाह रही थी, अगला अपने चेक पोस्टें नहीं लगाना चाह रही थी। ये ज़रा कि आप चेक पोस्टें या नफरी बढ़ाएंगे ना, उसका डेफिनेटली जितना भी खर्चे अखराजात होंगे सिक्योरिटी के, वो सूबाई हुकूमत ने देने होंगे।
गुज़िश्ता पंद्रह सोलह सालों में का आप तखमीना लगा लें, साल का सत्तर से अस्सी अरब रुपया आप सिक्योरिटी के मद में सूबाई हुकूमत मेरे पेट से Balochistan के आम आवाम के पेट काट कर जो है सिक्योरिटी पर ख़र्च कर रही है। क्या एफ सी ने अमन अमान बरकरार रखा? और ये कब तक ये आ, आ, मेरा पेट काट के आ, मेरा पैसा सिक्योरिटी पे जाके ख़र्च किया जाएगा? अस्सी अरब मजाक है सिक्योरिटी के मद में। ले अभी ये जो सी टी डी आपने बनाया है, इसका आप बजट दें, आप हैरान रह जाएंगे, सर पकड़ के बैठ जाएंगे। डिपार्टमेंट्स पे डिपार्टमेंट बना लें और सूबाई ख़जाना जो है Balochistan के अवाम का पैसे जाके इन पे ख़र्च करें, सी टी डी पे, एफ सी पे, इस पे। भाई ये जितने पैसे आप खर्च कर रहे हैं ये Balochistan के आम बलोच आम Balochistan के अवाम के फैलाव बहबूद डेवलपमेंट पे आप खर्च करें। लोग सोच पूछते हैं कि जी Balochistan में आ, यार आप अंदाज़ा लगा लें, ये Balochistan यूनिवर्सिटी है, इसके इस तरह के बहुत सारे इदारे हैं बंद पड़े हुए हैं, तनख्वाहें नहीं मिल रही हैं और आपका फ़ंड जो है इधर उधर खर्च हो रहा है सिक्योरिटी और फ़लाना फ़लाना के मद में। कब तक ये मतलब रहम किया जाए इस सूबे पे, इसके अवाम पे, कब तक ये करते रहेंगे? कितने साल तक आप करते रहेंगे? आपके पास अल्टरनेट बजट है, आप जाके मरकज़ से बजट लेके आए हैं कि जी ये बजट है, हम अपने एक रुपया भी उस पर खर्च नहीं करेंगे। हमने सिक्योरिटी बढ़ानी है, एफ सी चेक पोस्टें बढ़ानी है, सी टी डी बनानी है, पुलिस को हमने जो है मज़ीद तौसी देनी है, लेवीज़ को जो है हमने मज़ीद वो सारा जो सिक्योरिटी के पैसे हैं ना वो Balochistan के डेवलपमेंट के फंड से निकल रहे हैं यार। इसी क्वेटा शहर में आप देखें, शर्म आती है बंदे को बात, ये कैपिटल सिटी है, ये कैपिटल सिटी में हम रह रहे हैं, एक सलामत रोड नहीं है, एक एक जिस पे सफ़र किया जाए सुकून से, एक। और आते हैं मीटिंग्स में बैठते हैं और ऐसी ऐसी बातें करते हैं जैसे बादशाह सलामत हों, बस हुक्मनामा जारी कर दिया। इनको पता है कि हमने कल इधर से उठ के निकलना है, कोई इस्लामाबाद, कोई लंदन, कोई दुबई में जाके हमने बसना है। एक वज़ीर आला मुझे आप दिखाएं Balochistan का जो Balochistan में क्वेटा में रह रहे हैं, अपने इलाके में रह रहा है यार। बस जैसे ही ओहदा मिल जाता है आंखें सर पे आ जाती हैं और, और जी फ़ैसले जो है सादर किए जाते हैं। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।